Hello friends, welcome to SFTA India. आप लोग को SFTA India में सबको स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, मार्केट का जो सिचुएशन है गैप अप में ओपन हुआ था। अभी एक छोटा सा ट्रेड आप लोग को मिल सकता है, मतलब ये 50 पॉइंट के Nifty को सेल करने के लिए आपको मिल सकता है। अभी देखिए Nifty चल रहा है 9221 as per spot price, not future price. आप ये जो प्राइस चल रहा है इसी वक्त में फ्यूचर प्राइस में जो है आप कर सकते हो। ये देखिए स्पॉट प्राइस में चल रहा है nine nine thousand three hundred twenty. आप अभी करंट मार्केट प्राइस में सेल करिए, उसका टारगेट होगा nine thousand two hundred seventy five first target, और सेकंड टारगेट होगा nine thousand two hundred fifty। यानी यहाँ से Nifty मतलब कि 75 हो गया ये, तो करीबन 50 पॉइंट के तरफ गिर सकता है। आप एक काम करिए फ्रेंड्स, Nifty को सेल करिए। अभी 9323 स्पॉट प्राइस चल रहा है, आप अभी का मार्केट में सेल करिए। एक छोटा सा टारगेट 9275, सेकंड टारगेट 9250, यानी ये करीबन 50 रुपया आपको तो मिल जाएगा, 50 से 75 रुपीज मिल जाएगा। आप करंट मार्केट प्राइस में मेरा ऑनलाइन मेंबर सेल करिए, अभी का अभी आपको टारगेट मिल जाएगा। Hello friends, one second SFT India में आप लोग को स्वागत है। आज जो Nifty का मोमेंटम था, एक रेंज बाउंड मोमेंटम था, ये कि 50-100 पॉइंट के अंदर में वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा था। जो जितना भी मार्केट में टेक्नीशियंस है मार्केट का, वो लोग 100 प्रेडिक्शन किए थे Nifty यहाँ से अपवर्ड्स 100 या 150 पॉइंट जाएगा। मगर इसकी टेक्निकल उलझन के अंदर हम लोग को पता चला कि Nifty यहाँ से ऊपर जाने के पहले एक बार नीचे गिरने का गुंजाइश था। तो हम लोग, आपको पता होगा स्टार्टिंग का वीडियो में मैं 9327 में जब Nifty था तो मैं लाइव मार्केट में बोला था 9227 से Nifty को सेल करो, वहां से 50 या 75 पॉइंट्स नीचे गिरने का चांसेस है। मैं लाइव मार्केट में दिया था। आप अभी देखिए Nifty उसका टारगेट हिट कर चुका है, 9273 में पहुंच चुका है Nifty. जो मेरा ऑनलाइन मेंबर है वो लोग 100 प्रॉफिट का बुक किए हैं, मैं भी खुद अपना प्रॉफिट बुक किया हूं। तो ये Nifty का रेंज बाउंड ट्रेड में 50-100 पॉइंट निकालना बहुत डिफिकल्ट है। सो दोस्त जो भी है, हम लोग को Nifty में कुछ प्रॉफिट मिल गया।
Once again SFTA India में आप लोग को स्वागत है। आज अगर हम लोग मार्केट के ऊपर डिस्कशन करेंगे, मार्केट एक सपाट रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था, हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के अंदर ट्रेड कर रहा था। अचानक उसमें एक डाउनफॉल आया। आप एक अगर मेरा जो आज का वीडियो का शुरुआत में देखोगे, मैं एक कंसोलिडेटेड मार्केट के अंदर एक छोटा सा लेवल निकाला जो Nifty में डाउन साइड का 75 पॉइंट टारगेट के साथ। अगर ये टारगेट कैसे हिट हुआ और कैसे आप लोग को मुनाफा मिल गया तो आप खुद देखें। चलिए दोस्त, हम लोग यानी मंडे मार्केट को कैसा रणनीति रहेगा हम लोग उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। यानी 11 तारीख को हम लोग कैसे मंडे मार्केट में हम लोग को यानी गैप अप होंगे या गैप डाउन होंगे, कौन सा लेवल में काम करेंगे, उसके ऊपर चलिए रणनीति तैयार करेंगे। दोस्त मेरा स्क्रीन के ऊपर आप देखिए, मेरा स्क्रीन का अंदर Nifty है। Nifty में मैं दो लेवल निकाला हूं आप लोग के लिए। यहाँ पे देखिए 9275 का एक लेवल है। अनदर लेवल देखिए 9160 का एक लेवल है। दोस्तों ये दोनों लेवल है, आपको ट्रेडिंग करना कैसा है देखिए। हर रोज मैं एक जो लेवल दे रहा हूं उसे नया नया तरीका का टेक्निकल उलझन के साथ आप लोग को बता रहा हूं। देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, अगर कल का मार्केट गैप अप हुआ, कल का मार्केट यानी मंडे का मार्केट गैप अप हुआ, आपको क्या करना पड़ेगा? कुछ नहीं करना पड़ेगा आपको दोस्तों, वेट करना पड़ेगा। जब ये मार्केट 9275 के नीचे एक रेड कलर कैंडल करके आता है तब आपको सेल करना पड़ेगा टुवर्ड्स 9160। क्लियर है फ्रेंड्स? ये मार्केट कल गैप अप होने के बाद यानी मंडे गैप अप होने के बाद अगर 9275 के नीचे आता है तो आपको सेल करना पड़ेगा। देखिए दोस्त, जब तक 9275 के नीचे नहीं आता है तब तक सेल मत करिए। एक बार पांच मिनट या पंद्रह मिनट कैंडल के साथ या पांच मिनट या पंद्रह मिनट 9275 का रेंज में रुक जाता है, उसका यानी उसका नीचे रुक जाता है, तो आपको यहाँ पे सेल करना पड़ेगा। यहाँ से मिनिमम 100 से 150 पॉइंट का टारगेट 9160। क्लियर है दोस्त? ये हो गया सेलिंग का। सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू हम लोग अगर डिस्कशन करेंगे तो हम लोग बाइंग का देखेंगे। Nifty अगर गैप डाउन होता है 100 पॉइंट या 150 पॉइंट नीचे, तो आपको इंतजार करना पड़ेगा। अगर Nifty 9160 के ऊपर एक ग्रीन कलर कैंडल करके क्लोज होता है, यानी 5 मिनट उसके ऊपर वो क्लोज हो जाता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, Nifty में बाय करना पड़ेगा।
क्लियर है फ्रेंड्स? आपको Nifty में बाय करना पड़ेगा। चलिए हम लोग देखते हैं और जाते हैं Bank Nifty के ऊपर। Bank Nifty के ऊपर आइए, मेरे स्क्रीन के ऊपर देखिए। Bank Nifty में दो लेवल है, एक 9650 और एक 19050। यहाँ पे देखिए आप दो लेवल Bank Nifty के अंदर है, 19,650 और 19,050। क्या होगा मार्केट में? मार्केट में तीन कंडीशन में ओपन होता है। मार्केट अगर नॉर्मल कंडीशन में ओपन होता है, मार्केट अगर नॉर्मल कंडीशन में ओपन होता है फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा। मार्केट 19,650 के पास जाना चाहिए, यानी 19,050 के पास आना पड़ेगा, दोनों लेवल के अंदर आना चाहिए। मार्केट अगर गैप अप होता है, ये नॉर्मल से मार्केट एक बार गैप अप होके फ्रेंड्स जाता है, यहाँ पे देखिए मार्केट एक बार गैप अप होके जाता है 19,650, उसके भीतर जाने के बाद अगर मार्केट एक रेड कलर कैंडल करके ये 19,650 के नीचे आता है, 19,650 के नीचे आपको सेल करना पड़ेगा। यहां से 600 पॉइंट टारगेट आपको नीचे की तरफ 19,600 19,050 के पास। क्लियर है फ्रेंड्स? जब तक 19,650 के नीचे मार्केट नहीं आता है तब तक आपके लिए कोई सेल नहीं बन रहा है। अगर 19,650 के नीचे मार्केट रेड कलर कैंडल करके कुछ देरी तक रुक जाता है, बेफिक्र सेल करिए, 19,050 का आपका टारगेट। दूसरा पॉइंट, मार्केट अगर गैप डाउन होता है यहां पे, तो 19,050 के नीचे मार्केट गैप डाउन होता है, आपको क्या करना पड़ेगा? वेट करना पड़ेगा। एक बार मार्केट एक रैली के साथ 19,050 के ऊपर एक ग्रीन कलर कैंडल बना के आ जाता है, अदरवाइज मार्केट क्या करता है, तो एक ग्रीन कलर कैंडल के साथ कुछ देरी तक 19,050 के ऊपर रुकता है, तो आपको बाय करना पड़ेगा। तो टारगेट आपको इनिशियल टारगेट रहेगा 19,350, यहां से 300 पॉइंट का टारगेट। अगर ज्यादा मोमेंटम अच्छा रहेगा तो और 300 पॉइंट का टारगेट। मगर सेलिंग साइड के लिए अगर 19,650 के नीचे आप सेल करते हो तो आपका बेफिक्र टारगेट रहेगा 19,050, यानी 600 पॉइंट नीचे गिरेगा। अगर बाइंग साइड में आप जाते हो 300 पॉइंट में अपना टारगेट बुक कर देना। मार्केट Monday में क्या होगा, सेलिंग का सेटअप अच्छा से बनाएगा। मेरा उम्मीद है अगर आप सेल साइड में Monday बैठते हो एक अच्छा मुनाफे के साथ 600 पॉइंट Bank Nifty में मिल जाएगा। अगर गैप डाउन होता है बाय साइड में बैठते हो 19,050 के ऊपर आप बाय करते हो तो मार्केट में ओनली 300 पॉइंट का एक फास्ट टारगेट दे दीजिए। क्लियर है फ्रेंड्स? देखिए फ्रेंड्स, जो भी मैं आप लोगों को लेबल दे रहा हूं उसको बहुत मेहनत करके दे रहा हूँ। ये लेबल ऐसे नहीं निकलता है, बहुत मेहनत करने के बाद ये लेबल निकलता है, उसको वीडियो करके मैं आप लोग को दे रहा हूँ। आप लोग उसी वीडियो में जो भी लेबल है उसी में अच्छा से काम करिए, लेबल को नोट करके रखिए। मैं जैसे बोल रहा हूं ऐसे अगर आपको काम करना है तो ऐसे करिए, देखिए अच्छा मुनाफा होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, आपका दोस्त के साथ शेयर करिए और मेरा चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब भी करिए। एक छोटा सा डिस्क्लेमर, जो भी मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, this is education information purpose only. Before taking और invest investing please take advice your financial adviser. दोस्त, दो दिन का वीकेंड है, आप लोग आपका घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, दो दिन एंजॉय करिए, फिर मंडे मार्केट में आपके साथ दिखा होगा। तब तक के लिए विदा दीजिए, टेक केयर दोस्तों।